श्री विष्णी पुरान बीस्वा अध्याय प्रहलात कुरत भगवत स्तूति और भगवान का आवर्भाव श्री पराशर जी बोले हे ग्रेज इस प्रकार भगवान विष्णी को अपने से अभिन चिंतन करते करते पूर तनमयता प्राप्त हो जाने से उन्होंने अपने को अचूत रूपही अनुभव किया मैं अपने आपको भूल गए उस समय उही श्री भगवान विष्णी के अतिरित और कुछ भी नाप्रतित होता था बस केवल यही भावना चितने थी कि मैं ही अव्याय और अनुद परमात्मा हूं उस भावना की योग से विष्णी पाप हो गए और उनके शुद्ध अंतह करण में ज्यान स्वरूप अचूत शुद्धवान विष्णी विराजमान हुए हे मैत्वय इस प्रकारियों बल से असुर प्रहलाग जी के विष्णुमाय हो जाने पर उनके विचलत होने से वे नाप्पाश एक शण भर में ही तूट गए भिमंशी ग्रहगण और तरल तरंगों से परिपून पून संपून महसागर शुद्ध हो गया तथा परवत और वनो परवनो से पून समस्त्रत में हिलने लगी तथा महमती प्रहलाग जी अपने उपर डेटू द्वारा लागे गए उस संपून परवत संहों को दूर प्हेक कर जलसे बाहर निकल आए तब आकाश आदी रूप जगत को फिर डेख कर उन्हे जित में यह पुनह भान हुआ कि मैं प्रहलाद हूँ और उन्ह मह गुद्धिमान में मन वानी और शरीर के सायम पूरवत धेरे धारण कर एकागर रुचित से पुनहा धिगवान अनादी पुरशोतम की स्तूती की है यह शराक्षर कार्य कार्य रुच यह व्यक्तावत द्रश्य द्रश्य स्वरुच यह कलाती यह सकलेश्वर यह निरंजन देव आपको नमशकार है है गुने को अनुरंजित करने वाले, है गुनाधार, है दिर्गुनात्मण, है गुन्स्थित, है नूरत और अनुरत महामूर्ती मान, है सुक्ष्नमूर्ती, है प्रकाश फ्रकाश स्वरुच आपको नमशकार है हे विक्राल और सुंदर वूप, हे वुद्या और अवुद्या मै अचियूद, हे सदसत, कारे कारण वूप जगत के उद्भिवस्थान और सदसजगत के पालक आपको नमशकार है, हे नित्या मित्या, आकाश घुटादी रूप, प्रपांचात्मन, हे प्रपंच से प्रथक रहने वाले, हे ज्यानियों के आश्रे रूप, हे एकानेक रूप, आविकारण वासुदेग आपको नमशकार है, जो स्थुल सुक्ष्मरूप और स्विक्प्रकाश्टनाएं हैं, जो अधिष्ठान रूप से सर्वभूत स्वरूप तथापी वस्तुतहर संपूर भूतादी से परे हैं, वश्व के कारण ना होने पर भी जिनसे यह समस्त वश्व उत्पन हुआ हैं, उन पुरुशूतन भगवान को नमशकार है, शेह पराशर जी बोले, उनके इस प्रकार तम्मयतव पूर्वक स्तूती करने पर पितांगर घारी देवादी देव भगवान हरी प्रकट हो गए, हे द्विज उनहीं सहिसा प्रकट हुए देख में खड़े हो गए और गद्द गद्द वानी से भ भगवान विष्ट्व को नमशकार है, ऐसा बारंबार कहने लगे, प्रहलाजी बोले, हे शर्णागत दुख हारी श्री केशल देव पसंद हो इए, हे अचोद अपने पुन्य दर्शनों से मुझे फिर भी पभुत्र केजिए, श्री भगवान बोले, हे पहलाद मैं तेरी अनन्य भक्ती से अतिक पसंद हूं, तुझे जिस वर की इच्छा हो मांग ले, वहलाजी बोले, हे नात, सहिस्त्रों योगियों से मैं जिस जिसमें भी जाओं, उसी उसी में है अचूद, आपने मेरी सरवधा अक्षन भक्ती रहे, अभिवे के परशों की विशे में जैसी अविचल पीती होती है, वैसी ही आपका स्मन करते हुए मेरे रिड़े से कभी बूर ना हम, शिद्धिकवान बोले, हे पहलाद, मुझे तो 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 तोरी भुती है ही, और आगे भी ऐसी ही रहेगी, किन्तु इसके अतिर्पते भी तुझे और जिस वर की इच्छा हो, मुझ किया है, उन्हें उससे जो पाप लगा है, वह नस्त हो जाए, इसके अतिर्पत उन्ती आग्या से मेरे शरीर पर दोशस्त्रा घात किये गए, मुझे अग्मे समुह में डाला गया, सरकों से कटवाया गया, भोजन में विश दिया गया, बांधकर समद्र में डाला गया, शि जो जो गुर वहवार, पिताजी वे मेरे साथ ये है, वे सब आपने भुपी रखने वाले पुरुष्ट प्रती द्विश होने से, उन्हें उनके कारण जो पाप लगा है, हे प्रभु, आपकी क्रपा से मेरे पिता उसे शिद्रहे मुक्त हो जाएं, श्री भगवान बोले, हे प्रहलार, मेरी क्रपा से तुम्हारी ये सब इच्छाएं पूर होंगी, हे असर कुमार, मैं तुमको एक वर और भी देता हूँ, तुम्हें जो इच्छा हों मांग लो, प्रहलार जी बोले, हे भगवान, मैं तो आपके इस वर से ही प्रत क्रत्या हो गया कि, आपकी अविचल भुत्ती रहेगी, हे प्रभु संपूर जगत के कारण रूप, आपके जिसके निश्चल भुत्ती है, मुक्ती भी उसके मुक्ती में रहती है, फे धर्म अर्थ काम से तो उसे लेना ही क्या है, श्री भगवान बोले, हे प्रहलाद, मेरी भुत्त तेरा चित, जैस अनिश्चल है, उसके कारण तू मेरी करपा से पर्म निर्वान पद पाप्त करेगा, श्री पराशब जी बोले, हे मैं त्रए, ऐसा कहे भगवान, उनके देखते देखते अंतंधान हो गए, और उन्होंने भी फिर आकर अपने पिता के चाइनों की वंदना की, हे देज, त पुत्र का से रसुम कर, आँखों में आसु भर कर कहा, पुत्र जीता तो है, वह महन असुद अपने किये पर पठता कर, फिर प्रहलाज से फ्रेम करने लगा, और इस प्रकार धर्मग्य प्रहलाजी भी, अपने गुरू और माता पिता की सिवा शुशुशा करने लगे, हे म फिर प्रारब्ध शाय कारिणी, राज्य लक्ष्मी, बहुत से पुत्र पत्र आदीत था, परम एश्वरे पाकर, कर्म धिकार के शीर होने पर, पुन्य पाप से रहित होकर, भगवान का ध्यान करते हुए, उन्होंने परम निर्वान पद पाप्त किया, हे मैत्रें, जिनके बिशाय में तुमने पूछा था, वे परम भगवत भक्त महामती गत्य प्रवर प्रहलाग जी, ऐसे प्रभावशाली हुए, उन्हाराजा प्रहलाग जी के इस चरुत्र को जो पुरुष सुनता है, इसके पाप शुगोही नश्ट हो जाती है, हे मैत्रें, इसमें संदह नह जी है कि मनिश्य प्रहलाग चरुत्र के सुनने या पढ़ने से दिनगात के निरंतर किये हुए पापों से अवश्य छूट जाता है, हे गेज पूर्णेमा अमावस्या अस्तुमी अथ्वा ज्यादशी को इसे पढ़ने से मनिश्य को ज्रादान का फ्र मिलता है, जिस प्रक वे सरवगा उसके भी रक्षा करते हैं, जो उनका चर्ट्र सुनता है, इस प्रकार श्री विष्टु पुरान के पहले अंश में बीस्वा अध्याय सांपूर हुआ, जै श्री हरी